dd academy की तरफ से आप सभी का स्वागत है। आज SSC GD 2022 का जो है सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन के ऊपर ये पार्ट थ्री वीडियो है, अर्थात इसके दो पहले की वीडियो दिया जा चुका है और ये सातवां क्लास है, सेवेंथ क्लास है, क्योंकि हमने रेशियो भी किया हुआ है, प्रॉफिट एंड लॉस भी किया हुआ है। और इस क्लास की विशेषता ये है कि खाली आप जोड़ घटाओ गुना भाग इतना ही जानते हैं, यही सफिशिएंट होता है SSC GD को क्रैक करने के लिए। तो चलिए आज सरलीकरण के पार्ट थ्री पे हम चलते हैं। आज सवाल कुछ कम होंगे, होमवर्क कुछ ज्यादा होंगे, क्या कि हमने दो किया हुआ है और थोड़े से पार्ट रह जाएंगे जो सरलीकरण पार्ट फोर में हम कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल जो है वन माइनस वन बटे दो, वन माइनस एक बटे तीन, वन माइनस एक बटे four dot dot dot, one minus एक बटे तेईस को सरल करने पर प्राप्त परिणाम क्या होगा। देखिए ये जो सवाल है ना, ये बॉडमास के ऊपर नहीं है, हल्के से ट्रिक्स के अंदर में है और एक लाइन में हो जाता है। ये सवाल जो है SSC GD में 24 नवंबर के शिफ्ट तीन में पूछा गया था। इसका उत्तर जो है एक बटे तेईस है। देखिए हम वन माइनस वन बाई टू को जब भी एक में से किसी हम एक बटे दो को घटा रहे हैं या कोई भी संख्या घटा रहे हैं तो हम करते हैं, देखो एक बटे दो डिनोमिनेटर में क्या है, दो है, ठीक है ना, हर में दो है, इसको हम ऊपर वाले से माइनस कर देते हैं। तो दो में से एक घटाएंगे तो क्या होगा, एक बटे दो। क्या मैंने बोला दो से एक कर दिया। अब देखिए ये इस ब्रैकेट इस ब्रैकेट के बीच में क्या है, गुणे का चिन्ह है, संबंध है, आपको पता है, तो हमने गुणे का संबंध लिख दिया। अब देखिए वन माइनस वन बाई थ्री है, देखिए एक माइनस वन बाई थ्री तो क्या करते हैं, सीधा सीधे तीन से एक घटा दिया तो क्या हो गया, ऊपर क्या हो गया दो, नीचे हो गया तीन, बराबर दो बटे तीन। अब देखिए फिर one minus one by four है, तो देखो ये खाली जानने से ही होता है, तो चार से एक घटा दिया, हाँ तो पहले गुणा का चिन्ह डालना होगा, यहां पर है तो यहां पर हमने गुणे का सिंबल डाला, फिर चार में से एक घटाया तो तीन बटे चार। अब देखिए पैटर्न है, एक बटे दो, फिर दो बटे तीन, एक से ज्यादा एक हुआ, ये एक बटे दो है, गुना दो बटे तीन, ठीक है ना, फिर तीन रिपीट हुआ, तीन से एक हुआ चार। अब नेचुरली यहां पर जो है डॉट डॉट का हम पकड़ सकते हैं, ये चार फिर यहां पर होगा और इसके नीचे एक बढ़ जाएगा, चार बटे पांच हो जाएगा, यही है ना।
चलिए अब हम भी डॉट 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 दे देते हैं। अब देखिए लास्ट में है क्या, बाईस बटे तेईस। क्यों? तेईस से एक घटाएंगे तो बाईस बटे तेईस। तो बाईस बटे तेईस अगर होगा, ये अगर सपोज ये बाईस बटे तेईस है तो इधर भी तेईस इक्कीस बटे बाईस होना होगा। तो मतलब है कि इक्कीस बटे बाईस होगा पहले तो लिखा, फिर हमने गुणा किया, फिर बाईस बटे तेईस। हमने इक्कीस बटे बाईस कहां से लिखा यार? देखो यहां जो होता है तेईस से हमने एक घटाया तो बाईस हुआ था, तो इधर वाला क्या होता है, यही चीज नीचे होता है। देखो चार था, यहां नीचे चार था, और चार से नीचे कम एक तीन था, है ना। फिर देखो तीन यहां है तो यहां भी तीन है, और ऊपर क्या है, तीन से एक कम है। यहां भी बाईस है तो यहां भी बाईस होगा, यहां बाईस होगा, इससे एक कम इक्कीस होगा। हमें मैटर जो है ये सीरीज समझ में आ गया। चलिए अब काटना शुरू करते हैं। दो से दो को काटा, तीन से तीन को काटा, चार से चार को काटा, पांच से हम जानते हैं यहाँ पांच है, कट गया। इक्कीस से हम जानते हैं यहाँ इक्कीस है, कट गया। बाईस से बाईस कट गया, तो बचा क्या, इधर एक बचा, इधर तेईस बटा, तो बराबर हो गया एक बटे तेईस। तो देखें इस इस सारे सवाल का ना एक दो बार प्रैक्टिस करना जरूरी होता है, क्योंकि परीक्षा हॉल में आता है तो दिमाग में कहता अरे कैसे मैंने किया था, ठीक है। तो ये टाइप्स है, इसे जरूर याद रखेंगे। चलिए अब अगले सवाल पे चलते हैं। यहां पे देखिए हम बॉडमास का इस्तेमाल करेंगे, सिंपली बॉडमास के ऊपर ही है। इसमें बॉडमास में हमने जो पिछली बार में समझाया था ये पूरा है, दो क्लास हमने समझाया हुआ है, इसलिए इस पे ज्यादा कुछ बात नहीं करेंगे। लेकिन हमने यहां पर देखिए पावर के बारे में नहीं बताया था, हमने बोला था कि पहले ब्रैकेट का काम होगा, लेकिन अगर कोई चीज पावर में है ब्रैकेट के पहले पावर का काम होगा, ठीक है। थोड़ा सा संशोधन कर लेते हैं, तो फिर अब शुरू हो जाते हैं। पावर का काम होगा मतलब पांच का स्क्वायर है, मतलब पांच दो बार गुना करेंगे पच्चीस होगा, और छोटी ब्रैकेट है इसलिए छोटी ब्रैकेट का काम पहले होगा, तो चार गुना पच्चीस मतलब क्या हुआ, ये सौ हो जाएगा, पच्चीस चौके सौ। अब देखिए सौ था, यहां भागा था, तो फिर पहले क्या होता है, पहले ऑफ का काम, यहां ऑफ नहीं था, डिवीजन का काम था, तो डिवीजन का काम हुआ, बट भागा तीन मतलब बटे तीन। अब देखिए तीन से हम छह को काट देते हैं तो दो होता है, दो को सौ से गुना करते हैं तो दो सौ हो जाता है। दो सौ प्लस सेवन माइनस एट, उसके बाद क्या होगा, एडिशन का काम होगा, दो सौ के साथ जोड़ दिया दो सौ सात माइनस एट, अब इसे आठ घटा दिया तो क्या होगा, एक सौ निन्यानवे। यही देखिए आंसर हो गया। तो बहुत ही आसान रहा, बस एक छोटी सी बात जो है बॉडमास के अलावा ये जानना था, इसके लिए मैंने इस सवाल को किया, इसमें कुछ भी नहीं था। आशा करता हूं कि सब समझ चुके होंगे। चलिए अब अगले सवाल पे चलते हैं।
इस तरह के ट्रिकी सवाल भी आते हैं। क्या बोला है? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, निन्यानवे लाख सतासी हजार छह सौ तिरानवे को गुणा करना है छह, छह हजार चार सौ बत्तीस से, फिर उसको गुणा करना है सात हजार छह सौ पंचानवे से, फिर बोलता है इसको दस से भाग दो। महाराज अगर इस तरह से करना शुरू करेंगे तो समझ लीजिए कि पूरा जो ये है आपकी उत-, उतने तो रफ पेज भी नहीं मिलेंगे, और कम से कम गुणा करने में, ये गुणा करके भाग करने में कम से कम बीस मिनट लगेंगे, कहानी आपकी खत्म हो जाएगी। लेकिन ये सवाल जो आया था तीस नवंबर को आया था शिफ्ट थ्री में, बहुत ही सिंपल है यार। तो देखो दस से भाग कब जाएगा? जब आखिरी में सुनना होगा। आखिरी में सुनना होगा या नहीं होगा, आखिरी संख्या, क्या मैं बोलूं आखिरी संख्या, उसको समझने के लिए क्या करते हैं, संख्या को फिर से लिख देते हैं। अब देखो आखिरी संख्या को मैंने लाल से लिखा है, तीन दूनी छह, पांच छक तीस, तीस में सुनना होता है। इसका मतलब जो भी हम गुणा करेंगे A B C D E F G H I J, बाद में लास्ट में सुनना होगा, क्या है तीस का सुनना। अब अगर इसको दस से भाग समझाने के लिए कर रहे हैं खाली, नहीं तो मैं ऐसे ही बोलता ना दस का सुनना था, सुनना से कट जाएगा तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, लेकिन थोड़ा करके दिखा देते हैं। चलो दस से भागा दे रहे हैं हम, तो फिर क्या होगा, दस से देंगे तो इतना बार जाएगा A B C D E F G H I J, और नीचे क्या होगा नेचुरली इसको अगर दस से गुना करोगे बाद में जीरो आएगा। अगर हम इसको काटेंगे तो क्या होगा, कुछ भी नहीं बचेगा, सब कट जाएगा। तो इसका मतलब आंसर जो है जीरो आएगा। आशा करता हूं ये समझ गए। तो देखो इस तरह के जो सवाल है, इसके कुछ और सवाल जो मैं अगले इसमें जो आने आ सकते हैं वो मैं दूंगा। और देखो दशमलव का हमने नहीं किया तो दशमलव के ऊपर अगले कड़ी में हम देंगे। तो चलिए अब अगले सवाल पे चलते हैं। अब ये सवाल देखिए, अभी तक जब हमने बॉडमास का बात किया था, हमने बोला था कि ब्रैकेट के पहले पावर का काम होगा, साथ साथ में हमने बार के बारे में नहीं बताया था। तो क्या है, छोटी इसके पहले जो होगा वो बार अगर कहीं आता है तो उसका काम पहले होगा, ठीक है।
तो देखिए अगर ये बार नहीं होता तो क्या होता, माइनस फोर था, माइनस सिक्स था, छह से माइनस टेन घटाते तो माइनस फोर आता, ठीक है। लेकिन यह बार दिया हुआ है तो इसका काम पहले करना है, पहले काम करना है तो मतलब देखिए ये छह माइनस चार था, इस माइनस को नहीं देखना, ये माइनस बाहर है, छह से मैंने चार घटाया तो दो हुआ, बस इतना ही जानना है। बार में इस चीज को खाली समझ लीजिए, ठीक है। अब तो सिंपल है, छह से दो घटाए तो चार, और दस में से चार, ये छोटी ब्रैकेट हट गई, ये इसका काम हो गया। छह से दो घटाया चार, अब दस से चार घटाएँगे तो छह होगा, ठीक है ना। तो देखिए ये छह हो गया, मझोली ब्रैकेट भी खत्म हो गई। अब बीस से छह घटाएँगे तो क्या होगा, चौदह होगा। तो बहत्तर से चौदह घटाएँ, बहत्तर से चौदह घटाएँगे तो अट्ठावन होगा। ये इसका आंसर है। कुछ भी नहीं था, खाली क्या था, इस बात को जानना जरूरी था। चलिए अब आगे चलते हैं। अब होमवर्क आ जाता है। होमवर्क क्या है, किस तरह के सवाल कितने आते हैं, और इसका देखिए पीडीएफ फाइल जो है मैं आपके डिस्क्रिप्शन पे लिंक उसका दे रहा हूं। उस पीडीएफ फाइल को लें और खुद करने की कोशिश करें, आंसर दिया हुआ है। नहीं होता है तो कमेंट्स करके हम मुझसे बताएँ, तो मैं जरूर उसको अगले एग्जाम में मैं करके दूंगा। पहला सवाल आते हैं, देखिए ये जो है ये आपका जो है, चलिए मैं इसको ये कर दिया, ये 18/11 को आया था, बॉडमास का मैंने दे दिया, इस बॉडमास के ऊपर आधारित ये सवाल है, आपको प्रैक्टिस करना है। दूसरा मैं दे रहा हूं, ठीक है ना, ये सवाल भी आपका 18/11 के शिफ्ट वन में आया था। यहां देखिए एक पूर्णांक एक बटे चार है, इसको कैसे तोड़ा जाता है मैंने आगे पहले किया हुआ है, आसान है, कुछ भी नहीं है। और ये सवाल जो है 30% आते हैं, मतलब अगर 2018 ये 19 और इसका देखूं 20, अ, 21 का देखूं तो फिर यही आता है। ये सवाल भी बहुत आते हैं, इस तरह के सिंपल आते हैं, ठीक है ना। ये अठारह ग्यारह इक्कीस शिफ्ट टू में आया था। फिर उसी तरह का हम आते हैं, चलिए ये सवाल देखिए, तो सब में मैंने बॉडमास लगा के रखा है कि आप, आ, आपकी अगर जरूरत हो तो खाली इसको देख के ही कर सकते हैं। ये सवाल हुआ, तो ये सारे के सारे मैंने आपके लिए रखे हुए हैं।
ये भी आपके बाईस ग्यारह दो हजार इक्कीस को शिफ्ट टू में आया हुआ था। आसान है, लेकिन प्रैक्टिस की जरूरत है। इसका आंसर माइनस टू होगा। अब इसके ऊपर अगला सवाल आते हैं, इस सवाल को भी करते हैं। ये आपका तेईस ग्यारह इक्कीस शिफ्ट वन में आया हुआ था, तो इसको भी आप जरूर करेंगे। उसके बाद ये सवाल आता है, इस सवाल को भी जो है ये भी आसान है, ये भी बॉडमास की तरह ये ऐसे करेंगे। छब्बीस तारीख को शिफ्ट थ्री में आया हुआ था। तो ऑलमोस्ट आपके पिछले साल के जितने भी मतलब इक्कीस के जो सवाल आए थे उसको मैंने दे दिया है, जो एकदम करंट है, और इन टाइप पे ज्यादा कंसंट्रेट करेंगे क्योंकि यही आ रहे हैं। दशमलव के ऊपर भी उन, उन्नीस में आया हुआ था, इक्कीस में तो केवल चार सवाल आए, और बाद बाकी किताब में बहुत सारे टाइप्स हैं। देखो भाई आ सकते हैं, लेकिन जो आया है वही सत्य है, उस पे ही ज्यादा कोशिश करो। इसके लिए मैं एक एक करके दिखा रहा हूं। देखो स्टेप्स के जो सवाल आते हैं ना, जिसको सीढ़ीनुमा बोलते हैं, वो दो बार आए थे, इससे ज्यादा नहीं आए। सीढ़ीनुमा टाइम लगता है, कंफ्यूजिंग होता है, अगले क्लास में जरूर करवाऊंगा, लेकिन इस तरह के सवाल ज्यादा आते हैं। ये भी आपके उनतीस ग्यारह में आए थे। इसके बाद ये भी आपके तीस ग्यारह में आए थे, शिफ्ट थ्री में आया हुआ था। फिर इस तरह के सवाल ये भी देखिए शिफ्ट थ्री में आया हुआ था। तो पहले देखो एक शिफ्ट में तीन कभी चार सिंप्लीफिकेशन पूछे गए। चूंकि पच्चीस से बीस हो गया है तो मेरा मानना है मिनिमम दो तो होगा, तीन भी आपके पास सिंप्लीफिकेशन होगा। तो समझ लीजिए सिंप्लीफिकेशन तीन होना या दो होना, दस से पंद्रह परसेंट सवाल जो है या दस से पंद्रह परसेंट मार्क्स जो है इस पे निर्भर करता है। तो सिंप्लीफिकेशन और प्रॉफिट एंड लॉस ये बहुत ही जरूरी है। तो चलिए नेक्स्ट क्लास जो होगा कल छह बजे, और कल हम सिंप्लीफिकेशन नहीं करेंगे, कल हम कुछ और करेंगे। Okay then, bye bye, thank you, जय हिंद।